इस तरह से आज हमने jamun के बारे में आपको जानकारी दी। कल एक नए फ्रूट के बारे में हम जानकारी देंगे, जिसमें बनाना भी हो सकता है और गुआवा भी हो सकता है और आंवला भी हो सकता है। तो देखते हैं कि कल मैं कौन से फ्रूट के बारे में आपको जानकारी दूंगी। और आप मेरे कहाँ कहाँ से वीडियो देखते हैं ये भी कृपया करके ज़रूर बताइए, तो मुझे हौसला मिलेगा। और देखिए कि कितनी ये जानकारियाँ हमारे काम आती हैं। कई बार हम इग्नोर कर देते हैं, पेड़ों के पास से निकल जाते हैं, उनको हम देखते नहीं हैं, नहीं ये खट्टा है, ये मीठा है, हम नहीं खाएंगे। लेकिन हर एक सब्जी में, हर एक फ्रूट में कोई ना कोई गुण ज़रूर होता है। जो प्रकृति ने चीज़ें हमारे लिए बनाई हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए बना के भेज। सुहानी दोपहर की राम राम सभी को। और मैं खड़ी हूँ jamun के पेड़ के नीचे। अब हम कुछ दिन अपनी गार्डनिंग के बारे में बात करेंगे और आज सबसे पहले हम jamun के पेड़ के बारे में बात करेंगे। तो ये देखिए कितना बड़ा पेड़ है और इसके हम फल, पत्ते, बीज सब के बारे में आज बताएंगे। ये अप्रैल का महीना है और अभी नए पत्ते jamun के आने लगे हैं, फल भी साथ साथ आ रहा है, पुराने पत्ते झड़ रहे हैं। ये देखिए नीचे पत्तों का ढेर, नीचे हमने इसकी हल्दी लगा रखी है, इसके बारे में भी बात करूंगी। और ये देखिए ऐसे इसका फल होता है, ये देखिए ये लग रहा है फल, इधर से घुमा के दिखाती हूँ। ये देखो बहुत सारा फल लगा हुआ है ऊपर तक, नीचे से शुरू होके ऊपर तक फल ही फल है। और इसके फल की बात की जाए तो इसके फल में कैलोरी बहुत कम मात्रा में पाई जाती है और ये vitamin C, carbohydrates, protein, iron, magnesium, potassium के लिए बहुत ही अच्छा स्रोत है। इसमें ये सारी चीज़ें होती हैं। ये कम से कम होगा पंद्रह से बीस साल पुराना पेड़ होगा और इसके ऐसे ये हो जाते हैं, खोखर हो जाते हैं, जिसमें जो तोते वगैरह हैं वो अपना घर भी बनाते हैं और अपने बच्चे पालते हैं इसमें। और बहुत सारे पक्षियों का बसेरा होता है इनमें, क्योंकि बहुत बड़ा पेड़ है तो इसमें गिलहरियाँ हैं और चिड़ियों ने अपने घोंसले बना रखे हैं। चलो तो ये तो बातें होगी पक्षियों की, उनको भी आसरा चाहिए। और अब हम बात करते हैं इसके फ्रूट की। तो इसका जो फल होता है ये हृदय संबंधी जो दिल है, दिल संबंधी समस्याओं और कैंसर जैसी बीमारियों को कम करने में बहुत लाभदायक है। ये जैसे ये अभी मिंजर आया है इसका, ये बड़ी बड़ी गुठली बनती है और उसके बाद ये तकरीबन दो या तीन इंच का फ्रूट होता है, बीच में बड़ी सी गुठली होती है। और जिनके डायबिटीज़ होती है वो अगर jamun के बीज से पाउडर बनाकर अगर उसको खाया जाए तो डायबिटीज़ हमारी कंट्रोल में रहती है। और कितनी मात्रा में इस पाउडर का उपयोग किया जाना चाहिए यह है डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले ले। मतलब ऐसे नहीं कि किसी के कहने से आप लेते जाओ, लेकिन इसका पाउडर बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।
और इसकी पत्तियों की बात की जाए तो jamun की पत्तियों में भी बहुत तरह के न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। इसकी पत्तियों में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीवायरस, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। देखा कितने काम की पत्तियाँ इसकी, जो ये कोमल कोमल पत्तियाँ निकल रही है ना, इसका जूस पीना चाहिए सुबह खाली पेट, तो ये शरीर को पूरा हमारा डिटॉक्स कर देगा और ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करेगी ये jamun की पत्तियाँ। अभी तो बहुत कोमल कोमल पत्तियाँ आई हैं, जहाँ भी jamun का पेड़ आपको दिखे वहाँ से आप पत्तियाँ ले आइए। और जिनके कॉन्स्टिपेशन रहती है उनका भी ये रामबाण इलाज है इनकी पत्तियों का रस। जैसे सुबह सुबह एक गिलास या आप आधा गिलास इसकी पत्तियों का रस पी लेते हो तो आपका पेट बिल्कुल साफ हो जाएगा। और कई बार हमारी स्किन पर दाने दाने से हो जाते हैं गर्मी की वजह से, तो उसमें भी ये बहुत लाभकारी है। तो एक बार फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ इसका फ्रूट और इसकी पत्तियाँ। देखिए कितनी कोमल कोमल पत्तियाँ आई हुई हैं। तो आप इसको ज़रूर यूज़ करिए। और सबको पता है jamun के बारे में, कोई किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। और अभी ये फल पकता है, अभी अप्रैल मई जून में जब लू चलती है तो ये फल पक के अपने आप गिरने लगता है और पक्षी इसको बड़े चाव से खाते हैं। हम भी बड़े चाव से खाते हैं, पक्षी भी बहुत चाव से खाते हैं। तो बर्ड्स का तो ये फिर हब बन जाएगा यहाँ बहुत सारी। फिर अभी जैसे ये फूल लग रहे हैं, इसके मिंजर पर मधुमक्खियाँ आ रही हैं जो एक जगह से दूसरी जगह इसका पराग लेके जा रही हैं और इसको फल बनने में बहुत हेल्प करेंगी। और अगर आपने jamun का पेड़ लगाना है तो नर्सरी से, किसी भी नर्सरी से, आम नर्सरी से 40 या 50 रुपए का jamun का पेड़ मिल जाता है छोटा। उसको आप ज़मीन पे लगाएंगे तो बहुत अच्छा होगा, नहीं तो आप गमले में भी लगा सकते हैं। आजकल ऐसी वैरायटीज़ आ रखी हैं कि जो गमले में भी फल देने लग जाती हैं, बोनसाई किस्म की या थोड़ा वो ऐसी कलम वाली वैरायटीज़ आ रखी हैं कि वो गमले में भी आपका फल देंगी जितनी आपकी ज़रूरत हो। लेकिन अच्छा ये होगा कि आप ज़मीन पर लगाएं इस फल को और इंजॉय कीजिए इसके फलों का। ये कई तरह के होते हैं, छोटे भी होते हैं, मीठे भी होते हैं, खट्टे भी होते हैं। तो अच्छी वैरायटी का आप नर्सरी से जाकर पता कर सकते हैं। और या तो लगाओ बरसात के मौसम में जुलाई या अगस्त में, या फिर अक्टूबर नवंबर में इसका पौधा आप लगा सकते हो, जो बहुत अच्छी ग्रोथ देगा आपको और बहुत अच्छे फल देगा। और ये गुठली से भी आप पौधा उगा सकती हैं। देखो एक छोटा सा पौधा गुठली से उगा हुआ है, पिछले साल की गुठली गिरी होगी तो ये पौधा तैयार हो गया है। इसको हम गमले में कुछ दिन तैयार करके और उसको फिर।